नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online 4u पर। दोस्तों, एक बार फिर आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हो चुके हैं। अगर आप भी राशन कार्ड धारक हैं तो इस वीडियो को ज़रूर वॉच करेगा। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि केंद्र सरकार की तरफ से free ration वितरित किया जा रहा है, लेकिन दोस्तों हाल ही में एक बड़ा नोटिस जारी किया गया है जिसमें बताया गया है कि कुछ राज्यों में अब free ration नहीं दिया जाएगा। हालांकि छः महीने के लिए ऐलान किया गया था कि छः महीने तक free ration दिया जाएगा, लेकिन दोस्तों जो नोटिस जारी हुआ है उसकी संपूर्ण जानकारी हम आपको देने वाले हैं, किस प्रकार से और क्यों इन राज्यों में free ration अब नहीं दिया जाएगा। दोस्तों अगर आप राशन कार्ड धारक हैं तो आप अंत तक बने रहिएगा, वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा। साथ ही कुछ राशन कार्ड धारकों को जेल भी करने का सरकार द्वारा फैसला लिया गया है। यानी कि दोस्तों जो अपात्र राशन कार्ड धारक हैं दोस्तों उन पर कार्रवाई की जाएगी और जो राशन उन्होंने प्राप्त किया है उनसे वह राशन की भी वसूली सरकार द्वारा की जा रही है। अगर आपके पास कोई भी राशन कार्ड है, APL ration card, BPL ration card या फिर antiyody ration card, तीनों कार्डों में से कोई भी राशन कार्ड है तो इस वीडियो को आप दोस्तों देखते रहिएगा। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले हम आपसे निवेदन करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर करिएगा और चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करके दोस्तों बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आने वाला नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और जानकारी को आप सबसे पहले प्राप्त कर सके। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और आपको यहाँ पर संपूर्ण जानकारी दे देते हैं। दोस्तों केंद्र सरकार द्वारा शुरू की गई प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के अंतर्गत सितंबर तक आवंटित होने वाले free ration को लेकर बड़ा अपडेट जारी हो चुका है। जी दोस्तों, छः महीने के लिए सरकार द्वारा ऐलान किया गया था कि छः महीने तक free ration दिया जाएगा, लेकिन हाल ही में दोस्तों यहाँ पर जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है उसके बारे में हम आपको जानकारी दे रहे हैं। दोस्तों बताया जा रहा है कि कई बड़े राज्यों में free ration देना बंद हो सकता है, क्योंकि राज्य में दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर राज्य जो है उत्तराखंड है। उत्तराखंड के गेहूं का जो कोटा है दोस्तों वह घट गया है, यानी कि उत्तराखंड में जो free ration वितरित किया जा रहा है, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि एक यूनिट पर पाँच किलो राशन दिया जा रहा है, जिसमें सरकार द्वारा तीन किलो गेहूं दिए जाते हैं, यानी कि तीन किलो गेहूं दिए जाते हैं और दोस्तों दो किलो चावल दिए जाते हैं। लेकिन अब कितना राशन दिया जाएगा उसके बारे में भी हम आपको यहाँ पर जानकारी देने वाले हैं। दोस्तों, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा योजना के अंतर्गत अंत्योदय कार्ड धारक एवं पात्रग्रस्त यानी कि पात्र जो परिवार है, परिवार कार्ड धारक है जो दोस्तों, उनको अब अगले महीने से कम अनाज और चावल अधिक दिया जाएगा। यानी कि गेहूं जो तीन किलो दिया जाता था वह घटाकर दिया जाएगा और जो चावल दोस्तों आपको कम दिया जाता था वह बढ़ाकर दिए जाएंगे। कितना राशन आपको दिया जाएगा अब आगे उसके बारे में हम आपको बताएंगे, कितना राशन होगा, यानी कितने गेहूं दिए जाएंगे और कितने चावल दिए जाएंगे। वहीं दोस्तों ऐसे ही कई बड़े राज्य हैं जिनमें राशन की कमी बताई जा रही है और कुछ राज्यों में free ration मिलना भी बंद हो सकता है। और दोस्तों वह कौन-कौन से राज्य हैं वह भी हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर भी करिएगा दोस्तों, और चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों, केंद्र सरकार की तरफ से कुछ राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में भी प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के अंतर्गत वितरित किए जाने वाले यानी कि बांटे जाने वाले गेहूं की मात्रा को कम कर दिया गया है। यानी कि दोस्तों जिन भी राज्यों में free ration वितरित किया जाता है उन राज्यों में दोस्तों गेहूं की कमी बताई जा रही है। गेहूं की कमी क्यों बताई जा रही है, किस प्रकार से गेहूं कम हुए हैं, उसके बारे में भी हम आपको जानकारी देने वाले हैं। दोस्तों, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय ने बताया है कि गेहूं के घाटे, इनके गेहूं के घटे हुए कोटे की भरपाई चावल से की जाएगी। यानी कि दोस्तों जो गेहूं में घाटा हुआ है, गेहूं घटे हुए हैं, उनको अब चावल से पूरा किया जाएगा। जैसे कि हमने आपको बताया है कि एक यूनिट पर पाँच किलो राशन सरकार की तरफ से दिया जाता है, जिसमें तीन किलो गेहूं होते हैं और दोस्तों दो किलो चावल होते हैं। अब गेहूं कम मिलेंगे और दोस्तों चावल अधिक सरकार द्वारा दिए जाएंगे। चाहे आपके पास एपीएल ration card हो, bpl ration card हो या फिर antiyody ration card हो, तीनों ration card के अंतर्गत दोस्तों कम कम गेहूं जो है वह दिया जाएगा।
दोस्तों, अब राज्य की बात करते हैं तो बताया गया है कि कुछ राज्यों को मुफ्त वितरित, मुफ्त वितरण के तहत गेहूं नहीं मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर बताया गया है कि इन राज्यों में जो free ration दिया जाता है उनमें गेहूं फ्री नहीं दिया जाएगा, जबकि उत्तराखंड, दिल्ली, गुजरात, झारखंड, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और पश्चिम बंगाल के लिए कोटा कम कर दिया गया है। ये दोस्तों, इन बड़े राज्यों में कोटे को कम कर दिया गया है और इसकी वजह गेहूं की कमी खरीद होना बताया गया है। यानी कि इसकी जो असली वजह है कम गेहूं की, तो दोस्तों उसमें बताया गया है कि कम खरीद होना है, कम खरीदा गया है या फिर दोस्तों जो किसान हैं उन्होंने कम गेहूं उगाया है, कम गेहूं बेचा है, इस वजह से गेहूं की कमी लगी है, जो कि दोस्तों अब राशन कार्ड धारकों को कम गेहूं दिया जाएगा। वहीं दोस्तों बताया जा रहा है कि मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, राजस्थान, गुजरात में किसानों से इस बार गेहूं की कम खरीद हुई है, यानी कि किसानों ने कम गेहूं बेचा है। और दोस्तों इन राज्यों में किसानों को खुले बाजार में व्यापारियों से अपनी उपज के न्यूनतम समर्थन मूल्य से अधिक दाम मिले हैं। जबकि आपको बता दें कि पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश में उत्पादन भी कम हुआ है। यानी कि दोस्तों जिन राज्यों में अधिक गेहूं उगाए जाते थे उनमें अब दोस्तों कम गेहूं बताया जा रहा है, इनके कम यहाँ पर गेहूं उगाए गए हैं, जिसके अंतर्गत गेहूं की कमी लगी है। दोस्तों आप किस राज्य से हैं आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर बताइएगा। जो भी आपका राज्य है आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर बता सकते हैं। वहीं दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि उत्तराखंड राज्य में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा योजना के अंतर्गत चौदह लाख से अधिक अंत्योदय एवं पात्र गृहस्थी के कार्ड धारकों को अगले महीने से प्रति यूनिट पर दोस्तों जो तीन किलो गेहूं दिए जाते थे, अब तीन किलो गेहूं के स्थान पर केवल और केवल एक ही किलो गेहूं दिया जाएगा। ठीक है, तीन किलो की जगह एक किलो गेहूं मिलेगा। और दोस्तों जो दो किलो चावल दिए जाते थे वह अब चार किलो चावल, दोस्तों चार किलो चावल दिए जाएंगे। यानी कि दोस्तों गेहूं की जो घटती होगी वह चावल से पूरी की जाएगी।
दोस्तों यह उत्तराखंड राज्य में कर दिया गया है, यानी कि उत्तराखंड राज्य में केवल अब एक किलो गेहूं मिलेंगे और चार किलो अनाज दिया जाएगा, चार किलो गेहूं दिए जाएंगे। तो दोस्तों आपकी क्या राय है, यह खबर सुनकर, यह जानकारी सुनकर आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। क्या सरकार द्वारा सही बताया जा रहा है कि राशन की जो घटती है, गेहूं की जो घटती है वह घटती आई है, कमी हो गई है? आपकी क्या राय है, आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर दोस्तों जरूर बताइएगा। कोई भी सवाल है सवाल कर सकते हैं, आप सभी के सवालों का जवाब भी दिया जाएगा। और दोस्तों आपसे हम निवेदन करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर करिएगा और चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करके दोस्तों बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आने वाला नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और उसकी जानकारी आप सबसे पहले प्राप्त कर सकें। दोस्तों इस चैनल के माध्यम से आपको किसी भी प्रकार का भ्रमित नहीं किया जाता है, आपको सही समय पर सही सटीक जानकारी दी जाती है। आप चाहेंगे आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ दोस्तों। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।